तुम्हारी आखें बन रहेंगी मैं जाकर छुप जाओंगी तुम्हारी यहां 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 देखो यहां अलो राम कल शाम का प्राइम टाइम स्लोट बुक करो ठीक है सर लेवे स्टिंग ऑपरेशन का वीडियो का टेली कास्ट करना है अलिसन हर दस मिनट में बिग ब्रेकिंग न्यूज एक्सपोस कर रहे हैं ऐसा न्यूज डालते रहना वके सर मैं चाहता हो कि पूरा इस्टेट देखे वके सर अ हां अ हां सीधे आओ आजाओ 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 अरे सीधे आओ इस तरफ मैं ने पकड़ आजाओ बेटा सारी गलती से पकड़ना गलत नहीं होता है लेकिन मेरे बारे में जानने के बाद भी पकड़ना गलत होता है हाओ डियर यू एंटर इन्माइब हाउस गेट आउट रिलाक्स अर्मान रिलाक्स इतना टेंशन क्यों ले रहे हो बेकूल डरा रहे हो क्या तेरे जैसे बेवकूफों की यही प्राब्लम है खाना देता हूं तो खाते नहीं बंदूग दिखाता हूं तो डरते नहीं एक बार और सोच ले अगर तु कल टेलीकास्ट होने वाले न्यूज को रोक देता है तो मैं इस बंदूग से निकलने वाली गोली को रोक दूँगा इस बंदूग से नहीं रखे तो गणेशा रखे ने लेखे लेखे लिए दाते हैं यहां एफेला इसक्राइब करेंगे तो कि गुएंच चेक अच्छ में ऐसी खटना होगी ऐसा सोचा नहीं था सापताहिक पत्रिका के पत्रकार चीफ एडिटर अर्विन अराध्य है और उसके पूरे परिवार की हत्या हुई है इस हादसे के केस को जिमेदार काविल पुलिस अदिखारी प्रताप मिश्रा को सौपा गया है अच्छ क्रिमिनल ने एक छूटा सा सबूत भी नहीं छोड़ा आए तेंक इस्मार सर ऐसा कोई सबूत मिला क्या कि इस केस में किसका हाथ है देखें इन्वेस्टिकेशन चालू है जब तक वो पूरा नहीं होता कुछ नहीं बता सकते हैं थैंक्यो क्या हुआ सर वो कहना एक सबूत छोड़े बिना मडर किया है इसलिए इस केस को सौल करने के लिए आपको बहुत मुश्किल होगी वो कातिल भगवान के आखों से बसकता है लेकिन मेरी आखों से नहीं बसकता है इंस्पेक्टर विक्रम का नाम सुनते ही जवान लड़कों में एनरजी भर जाती है साथ ही साथ इस दैनमिक का सामना करने की किसी गुंडे में हिम्मत नहीं मुझे आरेस्ट करने की हिम्मत उस डिपार्टमेंट में किसके पास है उसकी तुप ऐसा बोलने वालों को भी मैंने विक्रम के पैरों में पड़ता हुआ देखा है उनकी इस सिंसेर्टी को देखकर ही मैंने खाकी ड्रेस पहनी है जैसा खड़ा हुआ कटाउट डिपार्टमेंट में विक्रम की क्लास और मास देखकर उसे बौलात कहते हैं आईए विक्रम का नया अवतार देखते हैं पुलिस की वर्दी पहन कर हमें डराने वाले डियालोग मार रहे हो तुमके आप द्याको डैनमेक हीरो देवराज समझे हो क्या अरे नहीं उसका बेटा प्रश्वल देवराजी समझ लो बाप मारे तो लॉक अप डेथ और बेटा मारे तो स्पॉट डेथ हो जाएगी रहना आतंक है ये तुझे नहीं पता अगर जान लेगा तो तुरंत आकर मेरे पैर पकड़ लेगा सुन रहा है ना पैर पकड़ लेगा तू ना तो मैं किसी के पैर पकड़ता हूँ और ना ही मैं किसी को अपने पैर छूने देता हूँ यह डाइनामिक प्रेंस ना किसी के पैर छूता है और ना ही किसी को अपने पैर छूने देता है खेलने के लिए तो सिर्फ बॉल ही काफी है और तेरे लिए तो मेरा हाथ ही काफी है बारोईसे! बारोईसे! प्रजुब्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्थ! जारोईसे! ऑ की बारोईसे! जूँन पर करा मार्मनें से ज़र ऑफे आपा है विलिख बूखोओर हैं पलगिले येलेbie मजाया घरा ङीले? ग्यों होए अध्या है अब क्या करता रहता है येले और लिए भी ये चल कर रहे है कि अब नहीं कर दो पॉप भुदय कि अपर न है पॉप जाएजी कार्डिवाजी भतनी हमारे साथ इंस्पेक्टर विक्राव राज्य के पुलिस डिपार्टमेंट में दूसरा कोईनुर हीरा हां सर पहला कौन है कि इस तरा भी नहीं पताएगे हैं है फैट्रिक हीरो राज्य के चक्रवर्थी डाप्डर शिवराज कुमार कि शुक्रिया साप आपने हम लोगों पर बहुत तक्लcha की कई सालों से हमें यहां काम करने में बहुत तकलीव होती हुद धी शांत रहिए माजी उखाक अनका सामना करने तक ऐसे लोग हम पर हुकम चलाते ही रहते हैं किया भाई आप लोग इतने सारी लोग हो कर अभी उनका कुछ भी नहीं कर पाए उसका सामने हम कैसे कर सकते हैं यही तुम लोगों की बड़ी प्रॉब्लम है हमसे नहीं होगा हम क्या कर सकते हैं कहते हो क्यों इसी तरह से अपनी पूरी जिंदेगी काटना चाहते हो क्या कपड़ा धोने वाले तुम लोग कुछी हम सब हो जाएंगे ना तो खूब जमेगा रंग है मैं कम इन सर अरे विकरम तुम भी कॉलेज के लड़कों के जैसा शेव करकर आ सकते हो ना यह सब क्या है देखो तुम्हें यह करना है कि अंज्जॉय करना है ना सर क्या कहा और क्या सर तीन दिन की च्चुटी का प्लान कि और अपने सामने चलते हुए लोगों को देखकर उनके नहीं जैना चाहिए और अपने पीछे आने वालों को हम ही ग्रेट है, ऐसा ऐसास नहीं होने देना चाहिए, अपने साथ रहने वालों के साथ कभी जगडा नहीं करना चाहिए, इन तीन रूल्स को फॉलो करो, तुम्हारी जिंदगी में भी खुशी आ जाएगी, साहब आप कुछ भी कहो, आपकी सोच बहुत ही अच्छी है साहब, तो मैं दूसरा कोई नो री रहा हूँ ना, अब चलो, बदमाश, मैं तो बहुत अच्छा हूँ, विक्रम, पता है मैंने तुम्हें यहां क्यों बुलाया है, आज तो आपकी अनिवर्सरी है तो ट्रीट दने के लिए बुलाया होगा, वो एक सेकेट, हो मिनिस्टर का पी है, हलो, ट्रीट देने के बदले ड्यूटी के वाज है, और क्या अटी, वेडिंग डे स्पेशल क्या है, आज मेरे हस्बंड मेरे साथ टाइम बिता रहे हैं, यहीं मेरे लिए स्पेशल है, वह बात नहीं हमेशा अंकल आपको याद करते रह इंदीर चैंटीन तो एक दिन अपा कैंटीन में आज थोड़ा चेंच आई चाहिए ऐसा कहते हैं परसो क्या है अंटी, नहीं जान तो छोड़ा ऑंटी, नहीं नहीं बेटा बताओ ना तो ठीक है वह जैसे वाटसेब का टीपी चेंज करते हैं ना रियल लाइफ में भी डी मुझसे तो उन्होंने कभी ऐसी बाते नहीं की बेटा अंटी पती सिर्फ दो ही जगापर बात करता है एक पत्नी माई के जाने के बाद या फिर दारू पीने के बाद आपको थोड़ा सावदान रहना पड़ेगा अंटी ऐसा क्या जब भी देखो तब चेंज चाहिए चेंज विच्छना कर दे वो विक्रम सॉरी अब आएगा मजा अंकल आपके लिए टोमेटो सूप का ओडर करूं क्या अरे नहीं वेटा कुछ और लूँगा मश्रूम सूप का ओडर हाँ एक्स्क्यूज मी येस तोमेटो सूप और एक मश्रूम सूप ऑर एक मश्रूम सूप जीच्छ परफिट हो गए हां हमारे शादी को 26 साल पूरे हो गें इसलिए आपको चेंज चाहिए चाहिए अन में बिल भरने के लिए कैश नहीं देता हूं टेकनलोजी के सासाथ अपने को भी बदलना होता है न मेरे जैसे तुम नहीं बदल पाओगी क्या कहते हो विक्रम प्रशेप ही जेंज हो जाए तेंक यू मश्रूम सूप इसे पिय तो बहुत साल हो गया है हाँ नया गाओं नया पुलिस टेशन चाहर कर वाने पोस्टिंग करवाई है क्या होगा क्या पता यह देखो इसे मेंज्ट कॉल ही किया करता है हां बंटी हां बोल गंटा खोपाल मैं ड्यूटी में हूँ आज तुझे क्या काम पड़ गया अरे बंटी अपने आसपास के रहने वाले एंपी लोगों से बच के रहना है अलो अलो कभी भी देखो कॉल कार्ट देता है इसकी बा माहिला पुलिस भी हो सकती है पूलिस मैंने जैसा सोचा था वैसा यह भी नहीं हो सकती और गूं हो सकता है यह होगी शायद ही थात्या है थाट हाय तुम्हारा नाम बस्वा क्हूं कंत शब्चा तूम्हें कित्नी फोलिस फू. रखना है। तो दादाजी बेडरुम में बहुत कवीता है लिखते थे इसके मेरा नाम कवीता रखा पता है मुझे गुलाब जावन बहुत पसंद और तुम्हें रूमून पसंद और यह नौटी और मुझे फिल्म अक्टर्स में रन्बीर पसंद और तुम्हें बूस्त है क्या चोरनी कविता साइन मारने को कहा था और तू यहां बातों में लगी हुई है चल्ड एंपी का मतलब महिला चोरनी है क्या अच्छा वहां हाथ छूली है सिर्फ तू सच में भैस है यह देख उसने तेरी अंगुटी चोरी कर ली यह यह अधिर से तुम आ गये कई पर भी टबक जाते हो यार विखरयम के साथ बिताल तो रहता ही ना सर्ट है मैं कह Audrey थो आपका स्टाइल अपके समाईल सबको फॉल्ड करके आपके जैसा बनना चाहता हूं है अब पुलिस डिपार्टमेंट के क्याश्र कोंस्टिबस बढनना चाहता Ċंड कमिश्टेर ने कहा आपको रिपोर्ट करने के लिए पुसकल के लिए ठीमारDzent पहले कि अफिसर की तयार की हुई फाइल है इसमें सस्पेक्टेड ट्रग पैडलर्स की सारी डिटेल्स और फोटोज है सर यह क्या यह रामुका का है सर अच्छे से जानता हूं जब मैं बैंगलोर में था तब मैंने इसे पकड़ा था सर इसकी एक चाय की दुकान है सारे ट्र इस महान आत्मी की तस्वीर जमीन पर फेकते है क्या चलो उपर रखो बेवकूफ कहीं का आज कल कुछ जादा ही नाटक कर रहा है एक गुल्णा तो समझ में आएगा कौन है का कई यह यह बहुत बड़ा समाज सेवक है साहब हेल्पिंग स्टार जॉनी इसका नाम है साहब आप आधी रात को भी फोन करेंगे ना तो यह फोन उठाएंगे यह सब कहानी बन करो यार जाओ कस्टमर आगया हां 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 काय काका स्वीट गाड़ी आधी क्या अरे तुम्हारी बाते मेरी समझ में नहीं आती राकू चारली को अर्जंट मंगता था चल निकल लें हां से बड़ा क्यों रहेतना चाचा अरे जाओ काका लेख लो हां ठीक है ठीक है आरे जल साहब जा रहें क्या काका हम से खेल खेलोगी क्या क्या हुआ साहब मैंने क्या गलती की तुम कोड लेंग्वेज में बात करोगे तो मैं समझूंगा नहीं क्या रॉक सीजर चारली अलग-अलग नाम से ट्रक्स का नाम रखोगे तुम मुझे समझ में नहीं आएगा क्या हमको ब्योकूप बना रहे हो साहब मेरी जवान बेटियां उन सब की शादी करवानी है इसलिए साहब ऐसे चोटे मोटे इंफार्मेशन देखर पैसे कब आता हो साहब तो फिर इसकी इंफॉर्मेशन हमको बता दे चाहिए साहब वो क्या है न कि जान सकता हूं तुम्हें या किस ने बेजा है रामुका का रामुका का एक परफून कर हलो हा बेटा वो लोग मेरी बेहन के बेटे हैं उन्हें गोमने का शौक है इसलिए मैंने वहां बेजा ओके हमसा गलती हो गई अब इंज्वाय करो में सकते हुआ हुआ पर जामुका की बेज़ करें अब देखरो यान के लामुका के लिए हाँ लिए कर दो जार भाल हाई रेमेश हाई सुरेश क्या हुआ बाई ड्रेग्स चेंज करने की जगे पर जगे भी चेंज कर रहे हो काका ने कुछ कहा क्या अरे अज मेला है ना काका अपने धंदे में बहुत बीजी होगाज और पिछे वाली गाड़ी में डेख जाने वाला रास्ता पर से अरे भाई ज्यामेट केसे होता है अरे भाई सीधा जाके लेट रहें अरे मेरी गाड़ी गाड़ी कहाँ गई अब मैं डूंडू से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है थोड़ा धक्का मारतों किया अब मेरी गूम हो गई और तो मुझे धक्का माने के लिए बोला जल्दी आरे मुलब आ रहे हैं तो मेरी गाड़ी है रुक जारे वो जब मुझे पता पूछ रहा था तभी मुझे समझ जाना चाहिए था तुम ने बजा दिया ना चाहिए केस का क्या हुआ तुम उनके पीछे तो होना मैं उनके पीछे नहीं हूं सर बोलो कि मेरे पीछे पड़े सर चेस कर रहे हैं मुझे पूरा होने के बाद कॉल करता हूं थैंक्यू बाई यह विक्रम भी न है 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 तो अधिक्रम एक जाना अधिया कालिया सब लोग मार्केट में आ जाओ यहां पर गाड़ी क्यों रोकिए इस गाड़ी में बैठनेवाली लड़की कितनी खूबसूरत है ना इस टाइम पर यह सब क्यों सर एह मुझे बनकर और जाकर दो गुलाब लेकर आचा जाओ पूलिस वाल आउं बात में देता हूं सर यह फूल क्यों सर एक उस लड़की को देने के लिए और दूसरा तेरी समाधी पर रखने के लिए यह रख लें देखकर सरफ आँखों कोई नहीं मेरे दिल को भी भाग गई है वो फर्स लुक में ही मेरा यह दिल लॉक हो चुका है अब शार आउच्ण गुरा मेनाधि बंदिता तीम पर रखनेंः तीम पर रखनेंः तीम निगरी दम बोगर ले जिन्दी ना दिन्दी जिप्रम लें भी खेगा जोड्माभा मुड्माभा इसानी नापनी नापने नापने जामा हुष जढवा आता है मुझसे पंगा लेगा, चल, निकल यहांसे, चल, निकल यहांसे, हट! कि ढप सिम्हाएंगे यहांसे, चल, कży मुझसे यूराएंगे यहांसे, मैं आप लेगा भूल, झाल, यहांसे, जकल यहांसे, जिकल यहांसे, चल, यॉग 一些्माइग्ने विहांसे, मैं भीवेश्खाऊरा इwn, तो विया उने प्लेबा, पहांसे, तो मैंने मैं निकल झाल यह कि अब बनाव में इसे फोन में डाले ये लेकिन सम्हाल कर ये सिर्फ सिम नहीं है मेरा हार्ट है फिक है ब्रोचे वारे वरुरा मीनु मिना रखुबरा बता, सच बता, बोलता किने, चल्दी बल, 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 सच बता जो पी खाथिया जाने में हो गई सच छोड़ता तुम्हारा बाउस को ने बताओ, मेरे पेशन्स को चेक मत करना, मेरा टेंपर टेंपररी नहीं है, बलकि हमेशा के लिए पर्मानेंट है, मेरे साथ खेल खेलोगे, बल, सब्सक्राइब कोई नहीं है, हम एक दूसर से एक्षेंज होते हैं बस, इसके हाथ सा मुझे, मेरे हाथ से दूसर कोई, उसके बाद हम लोग ही डिस्टिब्यूट करते हैं, सर, मैं कॉलेज हॉस्टल पब को कवर करता हूँ, और अपना रभी मार्केट और बस टेशन को देखता है, कुमार शंकर और बानू बीच को समालते हैं, अपना चंदू और पार्टी, फॉरन कस्टमर को ह क्या बाद है, बसवा, इनके लिए चाय मंगा, सर, आपको दिल साइन से फोन आया है, हाई, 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 मेरा मोबाइल मेले में गुम हो गया था, मैं भी मेले में गुम हो गया हूँ, मेरा फोन भी मेले में गुम हो गया है, यह कह रहा हूँ, मुझे मोबाइल करना था, मैं नहीं आजाओं क्या अभी तो मैं थोड़ा सा बीजी हूं कल चलेगा क्या हां चलेगा न सुबहां चलेगा कल एम जीम रोड में आज जाईएगा बाइट बस वां कल सुबहां कब होगी तर वह रभी वह चंदू और कुमार शंका उन सब की सारी डेटेल डेटिकिया वाई सर यह क्या भाई इतना टाइम हो गया लेकिन अभी तो कॉल नहीं आया है अलो मैं भावना बोल रहे हूं सर एम जीम रोड पर हूं हां मैं भी वहीं पर हूं अच्छा आपके सामने आपको क्या दिख रहा है और मुझे तो सभी डियोल ने सभी दिखाई दे रहा है वह हाँ यह सर सणी लोनी को देखा है क्या रोज देखता हूं शेरी टॉन करो ना भेजता हो तुमको भी उसका पोस्टर देखा है यासा पूछ रहा हूं तुम उसे पोस्टर में भी नहीं छोड़ते हो क्या चल जा चल बै पता नहीं कहां से आ जाते सब्सक्राइब बढ़ा यह क्या कहीं तुम तो आते ही मुश्कुराते हुए आप ने बहुत अच्छा काम किया मैं आपकी बहुत आभावरी हूं ऐसा कही से सोच था मैंने लेकिन आप तो कुछ अलगी बाते कर रही हो आउना यहीं कई आस-पास मैं है कौफी या टीपी कर सुबदुक़् के बाते कल हम लोग कठीक 12-46 को कहीं पर तो मिले थे ना मिले हो तो क्या हुआ होगा नहीं पक्का है कल अपने वाइट चूड़ीदार पहना था माथे पर बिंदी और हाथों में महंदी लगा कर आखों में काजल और हाथों में चूड़िया पहन कर मैं कौन हो जानती हो जो ज्यादा बोलता है ना मैं वहीं लड़का हो यह तुम कहा कहा से connection बना रहे हो हम दोनों lovers है ना क्या कहा हम lovers है हाँ हलो are you in your senses हम lovers को बने थे कली एक दूसरे को दिखा है ना मैं तुमसे प्यार लगाई थी कौन से कलर के कपड़े पहने थी पैर में किस कलर नेल पॉलिश लगा था यह सब पुछने के बाद में ब्लैंक हो जाओंगा तब तुम कहोगी विक्रम क्या सच में तुम मुझसे इतना प्यार करते हो एक तो उपर से तुम लड़की हो यार मेक अप करने में औ सब्सक्रादा बोलो मत सिर्फ एंजिनी बचाया है यलो यह सिर्फ सिमकाडी नहीं है यह मेरा हार्ट है इसे संब्ल कर रहना है इडिएट डिसकॉस्टिंग पता नहीं वो लड़की मुझे बहुत पसंद आगे यार सर कल ही आपने उसे देखा है कल देखा था है लेकिन मुझे तो लग रहा है उसे देखे हुए काफी वक्त हो यह ले एक फोन करके देखता हूं उसको मुझे भी चैन मिल जाएगा हालो कौन बोल रहा है हरे मैं हूँ जी इंस्पेक्टर विक्राम तुम हो तुम ही मेरा नंबर कहां से मिला सेम तो मैंने आपको दिया था ना आखर लड़के लड़कियों के पीछे इतना क्यों मरते हैं गलती हमारी नहीं है बच्पन में स्कूल जाते वक्त मेरे माता पिता हैं गाता हम उसे लड़कियों से अच्छे मांक्स रखिया लड़कियों कि अच्छे मांक्स लेकिया अपकर तॉर्चर कर रहे थे अब उनकी तरह मांकस तो नहीं ला पाया है है अटलेस्ट आई लड़की का नंबर तो लिलिया वैसे भी आप पढडने में एटेन नबर वन कि अच्छा बताओ मेरे लव प्रफोजल के बारे में क्या सोचा है तुम मेरे बारे में कितना जानते हो सबकु जानकर लव करने वालों में से मैं नहीं हो यहां पर यहां पर पसंद आगई तु बस प्यार तो अपने आप इस्टार्ट हो जाएगा अच्छा बताओ तुम निकलने वाला कोई क्यों नहीं है यह लव प्यार के महले में सर्प्राइज अटैक करने वाला स्वीट एनिमी है यह लव यह लड़के पहले लव को स्वीट बोलते हैं और फिर चुइंगम जैसे चबाकर फेंग देते हैं तुम लड़के लड़कियों से सब काम निकालना जानते हैं मैडाम आप अपनी बात वापस लेलो आप लड़कियों का प्यार तो कुछी पल के लिए होता है लेकिन हमारा प्यार मरते दम तक होता है हां समझ लेना इस बात को तुम ना ज्यादा उड़ो मत तुम्हारा प्यार आखिर तक नहीं रहेगा अगली अच्छी कि यहां कार्तिक बेडु गोपाल स्वामी कहां रहते हैं बता सकते हैं क्या लिए हो प्यार आखिर चुम थाये हैं क्या हुआ बहुत सही लग रही है तो फिर उसे ही पटा लो और पटा है ना और कितना बटाओं वाट अब अब तो तुम्हारे साथ पहला प्यार हुआ है ना तो तुम्हें हाट में जगा दे दिया ना फिर से और इक बार पटाओंगा तो ऐसा अब तुम उस दड़की को कैसे मुझ भार कर देख रहे थे मैंने देखा है अरे हम ता आज मेल को देखते हैं वह कितना सुन्दर है तो उसे तकाटक देखते रहते हैं लेकिन उसे कभी चुरा तो नहीं सकते हैं ना वस्याइव हमारे घर में हम लोग एक दूसरे से बहुत प्यार करता हूं समझो मुझे प्यार करो ना मुझसे लड़की कितना भावकारी आप इसे क्यो सता रहे हैं ऐसे सता निसी प्यार कि आज करके नौजवानों ने कानून के खिलाब ड्रक्स लेकर उसका धंदा करने का ट्रेंट बना लिया है यह सब आपको समझना चाहिए तुमने पुलिस होकर भी आप पबलिक को परिशान कर रहे हैं देखिए यह मेरा मकसद नहीं है वह क्या है न आप सब लोग ट्राफिक शायद तो हो सकता है ऐसा मेरे चार लोगों के बीच कहने से वो लोग भी और दो लोगों को कहेंगे इट्स टाइम टू वेक अप आपको कोई ड्रक्स बेचने वाला मिल जाए तो उसे रिहाबिलिटेशन सेंटर भेज दीजिए या फिर कहीं भी ड्रक्स का धंदा करते येस थैंक यू करता आप मिश्रा से बात करो हेलो मिश्टर दूसरा को ही नूर ही रहा है हेलो सर फ्रोग्रेस के बारे में सुनके बहुत खुशी हुई विख्रम की प्रोग्रेस देखके मुझे अपने आप पे शर्म आ रही है क्यों अर्मान और अध्या के केस को मैं सॉल्व ने कर पाया ना कुछ केस सॉल्व करने में थोड़ा ठाइम लगता है सर पूरी फैमिली खत्म हो गई अगर वो क्रिमनल एक बार मेरे हाथ लग जाए तुसे जेल में डाल के चमड़ियू धेड़ दूंगा एक सिक्के के लिए तुम इतना परिशान क्यों हो आफ्टर रॉल प्लीज एक्स्क्यूज मी सर आपके पास एक रुबय का कोईन हो तुझारा दीजिए क्या प्लीज सर दीजी ना इसे आपने इतना सोच कर दिया मतलब इस कोईन को कमाने में आपने बहुत महनत की होगी है ना सर वो क्या है ना सर खर्च करना बहुत असान होता है पर कमाना बहुत मुश्किल होता है जैसे बिना पांच रुबय के कलम से हम चेक पे साइन नहीं कर सकते ना उसी तरह जिन्दगी में एक-एक रुपय की बहुत कीमत होती है सर, एक-एक रुपय की अपनी वैल्यू होती है सर, I love money, और सौरी सर, गलत कहा हो तो बुरा मत मानियेगा, तुमने गलत नहीं कहा, बिल्कुल सही कहा, चलो अब चलते हैं, ये लिजे सर, एंगेजमेंट कप करेंगे, ए पागल हो गए हो क्या, क्या हुआ, मुझे ये प्यार व्यारना पसंद नहीं है, घरवाले जिससे कहेंगे उससे शादी करूँगी, वाउ, एक बात कहूँ क्या, समय के साथ-साथ अपने को भी बदलना चाहिए, पहले तो डेट देखकर शाद ही नहीं है, अरे, दोनों का टेस्ट अगर एक ही हो, तो उसमें क्या मज़ा है, अलग-अलग टेस्ट वाले होंगे, तब मज़ा अलग आता है, उसे ही तो कहते हैं, ट्रूलप, अ, अ, सॉरी, ड्यूटी कॉल, हेलो, साहब, राजा टोनी सब यहां आने वाले हैं, पक्का न काम की वज़े से जरा अरजेंटली जाना पड़ रहा है, तुम एक काम करो ना, एंगेजमेंट के बढ़े में सोच लो, मैं तुम्हें अंगूटी पहनाऊँगा, और फिर गले में मंगल सुत्र बान दूँगा, ओके, बाई, पाबल है, क्या यह, यह क्या, नौटन की कहीं का, तो तू है ट्रक डिलार, अभी बताता हूं, लगता है, मुझसे मिलने के लिए तिरुपती बाला जी जाकर मुंदन करवा कर आये हो, सही का बात, हेलो, आम ठोनी, इस टीफन, टीफन, अब यह कौन है, जिसने नाष्टा करके अपना नाम टीफन रख लिया है, यू डूंट नो इंगलिश, और शिट, हेलो, यू डूंट नो हिंदी, थू साले, यह क्या हो रहे है सर, ऐसी बाते क्यों कर रहे है, इसने इंगलिश में शिट का तो तू मिस्टर जोनी, वी नेवर एक्सेप्ट सच पूर पफरमेंस फ्रॉम यू साइट, वाइ ड्रग्स साले सो लेस, सुनबे, जा कर मेरे पार्टनर को बुला कर ला, इन साले लोगों के लिए उसके इंगलिश ही सहीर आएगी, इस कमीने का भी राइट हैंड है, या पार्टनर हाई, हाई, मोना, तुम इनके साथ इंगलिश में बात करो, यूर बोस जोर्ची, मीट लेस और सीड लेस करके कहना, तुम अपने इंगलिश में कहो, इन लोगों ने कहा था कि इनके कहने पर अच्छा बिजनिस करोगे, तो दिस्टिब्यूटर और ट्रग पैडलर को भी हम नहीं दे देंगे, पुलिस का कोई लफडा नहीं होगा, लेकिन वो इंस्पेक्टर विक्रम हमारे लोगों को लाठी खुंसो से मार रहा है, और इनका बॉस तो फॉरेन में केजी कर रहा है, केजी का मतला, पीता है, निकालता है, ओ, इन लोगों से बात करने से अच्छा है और उससे आमने सामने बात करते हैं, और उससे आमने सामने बात करते हैं, करेक्ट, बोल दे, I would like to speak to your boss, no, no, it's not possible, hello, मैं बातों से मस्ती करता हूं, लेकिन हाथ में गन रखता हूं, die or diel, no, no, okay then die, you diel or die, okay, okay, I'll die, I, boss, do you want to speak to you, hello, Mr. George, you didn't keep your promise, we are unable to deal with your product, I think, you have to come down to India immediately, okay, okay, I'll come on 28, hold on, कह रहा है कि वो 28 को यहाँ आएगा, तो चलेगा ना हमें, done, okay, done, उसके यहाँ आने के बाद, वो और कितने लोगों को सप्लाइ करके फंसा रही हैं, यह जान कर उन्हें बेचना होगा, hmm, okay, let's go, hmm, I'll do it, you'll only get it out the way I'll get out of it and take me to pay my cash अच्छे से पेमेंट कर दूंगा, तुरा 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 शॉदो यह ना व्रावना, सपना था इसलिए कहते हैं लड़की से प्यार करने से चप पत्थर से प्यार करना चाहिए मतलब ज्यादा ही सोच रहा हूं मुझे कुछ अजीब सा फील हो रहा है अंदर से बहुत ही तकलीफ महसुस हो रही है हां ऐसे काम में आप बराबर बुलाते हो दुख बाटने के लिए जाड़ो लगाने के लिए मच्छड मारने के लिए कभी पीने के लिए बुलाया है कैसा कव्य को पिंड खाने के लिए लड़की की प्रब्लम है इनसान जीवन में जीने के लिए प्राइवसी चाहता है लेकिन मारने के लिए लड़की को शिकार बनाते है वो लड़की की प्रब्लम है इन सारे ड्रग डिलर का बॉस कौन है पता है कौन है वो सोशल वर्कर जॉन्य है यार जिसे इधर उदर ढूंडा वो घर के पिछवाले मिला क्या बात है सर उसको आपके प्यार से क्या समद्ध है है यह आपके लिए ड्रियूटेंट है याज इंपॉर्टेंट है या नेकशत It's dispens बहुत बड़ी सजा दीजेंगे उसे सजा नहीं देनी यह उसे तो मैं अपने प्यार से तो अनुए तो यह तो से दिकता दो एक हई और ब्यार कितागत से हो संब रहल सकता है हां सर, वो रहिंगे क्यों से एक हो सकता ह्य अहुंज से बहुत कंफ्यूस हो गया लगता है यह सारी बात है दिल पर मत दिजे मैं हुना सब्सक्राइब के साथ में तु तो सिर्फ पुराने पांसों के नोट जैसा है पांस में रहने पर भी कोई फाइदा नहीं है यूज होगा कहता है यूज होगा कमीना कहीं का कि अपरेशन टेंपल स्टाइट ये लिजी हो तो ये भिखारियों से दील कर रही है देखो मैं क्या करता हूं यू और अरेस्ट क्या हो सर क्या हुआ हो हम लोगों ने क्या किया साहब क्या बात करें सार हमने क्या किया है ओ-भू तो तुम सब एक ही गुरुप के हो क्यों चलो दिखाता हूं मैं क्या करता हूं क्या करोगे अंदर डाल के आर्थी उतारूंगा चलो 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 कैसी है माजी ठीक हूं बेटी तुम कैसी हो ओ इसमें फूल बेचने वाली भी शामील है क्या चाहिए बेटा तुम चाहिए चलो चलो बैटो चुप-चप अभी तक नहीं आई सर आपने मुझे पुराना पांसो को नोट कहता न चलिए मैं आपको दिखाता हूं वहने क्या किया है चलिए आये सर वह देखिए जौनी के साथ काम करने वाले सबी लोगों को पकड़ा है इन लोगों को पकड़ा तुने यह लोग ठीक से बैट भी नहीं पाते हैं तो इन पर पांसो का पुराना नोट ही हूँ क्या माजी आपके पास ब्राउन शुगर है क्या चीनी के अलावा मेरे पास कोई शुगर नहीं है बेटा तो फिर आप सब लोग यहां क्या कर रहे हो वह आदमी बिलकुल रेपेस्ट के जैसा था हमारे बगल में खड़ा होकर हमें ही सिर्फ इने नहीं देख रहा था हम पर गंदी नजर डाल रहा था हमसे कह रहा था चलो अंदर दिखाता हूं बहुत गंदा और घटिया इंसान है वासपास ही कहीं होगा साहब आप उससे बशकर रहेगा जब हम जैसों को नहीं छोड़ा तो आप तो इतने मस्तिकते हो आप नमस्ते साब आपसे कुछ बात करनी है अपॉइंट्मेंट मिल सकती है यहाँ पर नहीं लोग कर आते आप एए आए आए आये यह को कि हलो कि तुम्हारी आखों में आण्था कि आखे जलती हैं तब आंसुा आते हैं कि हसने से भी आखों में आशू आ जाते हैं अगोभर मैं कोई कि Gomez कोई तकलीफ मुझे कोई तकलीफ नहीं नहीं है तुम मुझे कुछ नहीं कहती छप्यव type तुम्हारे दिल में तो बचपना है लेकिन घर पर बहुत परिशान है मेरे घर पर परिशानी है मा को अलसर और भाई को कैंसर हो गया है बहन की शादी कैंसर हो गई है इसमें भी खत्मनी हुआ तो तुम्हारे भाई का दिमाग कम है और बहन को पोलियो है इन सब की देखभाल करना भी तुम्हारी ही जिम्मेदारी है लेकिन तुम रास्ता भटक गई हो मैं रास्ता भटक गई हूँ कोई बात नहीं मान जाओ गलती तो सभी करते हैं उसे ही सुधारने वाला इंसान होता है समझ गई क्या सरोजा हलो मेरा नाम सरोजा नहीं है ऐसा क्या सरोजा नाम से मैं बदल जाओ प्लीज मैं तुम्हारे साथ हूं और मैं तुमसे वादा करता हूं बदल जाओ ना प्लीज बदल जाओ तुम्हारा साथ दूगा गुड जॉब विक्रम, गुड जॉब सर आप जिस काम से कहते हैं वो हुआ क्या बहुत ही बुरे हाला तुमें चल रहा है मेरा प्यार मैडम को बदलने का तो टाइम दिया है मैंने देखते हैं क्या होता है सर मुझे बहुत फील हो रहा है ऐसा करिए आप छुट्टी ले लीजे हम पूजा करें चलते अब एक कमेने तरी जानने लूँगा इतनी धील देने के बाद तो तू सर पे चड़ा जा रहा है ड्यूटी बहुत ही जरूरी है हमारे टागेट में जॉन्नी और जॉर्ज ड्रक्स चाहने वालों का हार्ट है वो हार्ट कनेक्ट होने से पहले ही अगर सारी नसों को हमने काट दिया तो गाड़ी निकल पड़ेगी चल अब चलते हैं अरे यह क्या कर दिया तुमने मेरी रानी मंत्री हाथी माल कर सरफ कुट्टे को छोड़ दिया तुमने मैं इसा ही हूँ सर अबने अपना सारा माल सीज कर दिया है इता होगा इस सब्सक्राइब मेंने है मुझे ही शेलह ना होगा चलिए चलिए आप आप आईए विख्रम ने सारे बाहर आपको स्रीज़ कर लिया ऐसा क्या है विख्रम नहीं है वारा मैंने है नहीं करता हूं छड़ो अब बुरा मत बानो यह यह बुरा मत नहीं का है यह बागी लोगों को तुम देदो देजिए देजिए इससे मेरा काम खत्म हो गया क्या हुआ विख्रम ने सारी पार्टी का वाट लगा अब खुदी मारते हैं आप खुदी मलम लगाते हैं चुम्मा लेके छोड़ देते इसे ऐसे चुम्मा लेके छोड़िये ना तब चाहां पर नहीं लगना चाहिए था वहां पर लगा है वहां चुम्म क्या काम कर उसे बैठा कर धीरे धीरे शैला और पपी दें क्यों सर मैडम ने कॉल किया था क्या सर नहीं यार मुझे भी उसी बात की चिंता हो रही है उसे मुझसे भी ज्यादा उसका काम ही इंपॉर्टन देग्या ऐसा क्यों कह रहे हैं सर 100 परसंट कह रहा हूं सर वो धन्दा छोड़कर पका आईगी ऐसे कैसे आईगी लड़किया अपने प्यार के खातिर परिवार और धन्दा सब छोड़कर आ सकतीं सर इसका मतलब तू यह कह रहा है कि वो मेरी लिए आएगी हाँ सर यह ले मेरी चाहबी तू यह लगा लेगी हाँ सब अगया आगया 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 सर आगया सर वो देखिया उतनी मोशन को मार कर निकल गई सर अब एक कमीन है यह सब कुछ तेरी वज़े से हुआ है थू चल निकाल गाड़ी कि मेरी वाली कुछ अजीव टाइप से शॉपिंग करके आई है कपड़े के दुकान पर जाकर वहां शादी का जोड़ा पहन सोने के दुकान जाकर मंगल शुत्र ले पूल को दुकान पर पूल लेकर अफिजा अव अदर शादी के लिए पंडितों से बात करने कई है बस अभी को आता ही होगा अपको मंगल सूत्र बंदू प्हेले तो मैं बैंक से बोल रहे हूं अक्रम बख्रम कोई नहीं है विक्रम है यहां पर चल पॉंद मेरी शादिय करके बोला था अच्छा ये लोकैश सारी गुंडागर्दी छोड़कर बैंगलूरे में जाकर नहीं जिन्देकी शिरू करो हैंक्स की क्या जरूरत है अब तुम्हें ये काम बंद कर दो मैं बस एक आखरी डील करके लाइफ में हापिली सेटल होने की सोच रही मेरा लेक्चर वर्क आउट होगी नहीं तुम दोनों को अल्ड़ बेस्ट अफिसर्स मैंने गैदर के इंफॉर्मेशन के अनुसार दा मोस्ट वॉंटेज ड्रगलर जॉज माइकलाज इंडिया में आ रहा है आप सब लोग 500 मीटर की दूरी पर रहकर मेरी ओर्डर का वेट कीजिएगा वो सब गैदर होने के बाद मैं आप लोगों को वाइरलिस से एक मैसेज दूँगा बट डोंट शूट टू किल अन कमीनों के पास बहुत सारी इंफॉर्मेशन है मैं जानता हूँ अमय चलियर तो लेट्स गो जो थीप एंट सान और तरण्ट यहां जौर्ज ज का जौर्ज फॉर्ज जौर्ज के जौर्ज़ बनासरो है बनासर जौर एंट सान का मतलब। खुर का बच्चा वो देख उसके पीछे कितने लोग है और मेरे पक्का वो नाइजेरियन लग रहा है सर आप एक नेटू किया सर मैं उसे हैंडल करता हूं सर दिमाग से पिछड़े इंसान वो एनाकॉंडा खाकर आया है और तुम दाल चावल खाकर आयो गलती से भी उसका हाथ तुम्हारी पा उस लड़की के सारी लोग तो आगय हैं लेकिन वही नहीं आई लगता है वो बदल गई है है यो जॉर्जाहा जोड़की पिछाश योर्मोबाइल ऊप्का नो चारज यो और कीवाड़की नॉब्लम और मोर प्रोब्लम यहारे यू टेक याॉर पूर्दिया हो बापस माई cash it is impossible man don't exam my passion or I kill you and put your head and your hair in car mind it no cash hey एक बार मेरा दिमाग खराब हो गया ना तो लोकल लेंगविज में तेरी में हालत खराब कर दूंगा पैसे वापस करने के लिए तरह नाटक क्यों कर रहा है यार वाट वाइड यू रीटिंग यूर बैक आई से इसे लिए इस तॉबर मेन कुद्धे को लेकर मेरे बोर में चलो वहां इसे उठाँ उठांकर मारूंगा ओखांकर मारूंगा अ्युट्यूमें वंग को फ्सक्राइक ना वे जय सिंदों कोलने के सबक्क्राइब है सब्सक्राइब कर गोली कर IU चलाने से पहले मुझे अरे मेरी माँ की कसम यार मैंने नहीं मारा सुपर आ गई मेरी पार्टनर हर जगा हेरोईन को बचाने के लिए हीरो आता है लेकिन यहां पर देखो इस विलेन को बचाने के लिए हीरोईन आ गई मोना ग्रेट जॉब अब बेवकों लोग यहां क्या तेख रहे हो इन लोगों को पकड़ो जलो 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 ने अरे मैंने तुम्हारी बार में बहुत कुछ सोच कर रखा है तुम्हारा काम नहीं इसलिए तुम्हारी जिंदेगी बचाने के लिए आया तो तुम्हारी जिन्देगी बचाने के लिए आया तो तुम्हें इस प्यार में लड़कियां ऐसी ही होती है सर पहले खुछ इसे बात करती है फिर पसा देती है बताईए सर यह सब करने की क्या जरूरत है सहाब बोलिये ना सर अब सब करना चाहिए क्या आज के बाद उसे प्यार व्यार कुछ नहीं है सिर्फ नफरत ही होगी सभाल कर सर अब बुड़ा है उसे फल दे करके आता हूं देता हूं देता हूं देता जी मौसमी खाएंगे क्या है बक्वास मत कर दिमाग खराब है कह तेरा देख रहे हैं तुछ कर आओ मुझे कब डिश सघ्ण आ रहा है। क्या कर दुर्वल सजन आ रहा है क्या कर दुर्वासस कर दों सजने सजनी है मेरे घर में रहती है और भी अच्छे में यहां रही है चिल लाना नहीं रहो दो हिंगा अरे बेवकुप तुम चूप होуст मुझे भगा कर तुम्हें понимаю तक क्या कर आ openness बुदा आपको बुरा ना लगे तो मुझे सिष्टर बोलने में परिशानी होती है मैडम कहके बुलाओं चलेगा थैंक यू अपना काम कर चल कुछ भी बूलता रहता है अधरी है तो मिला पार दाक्ट यह बुके लेकर मुझे आने के लिए चली जाए के यहां अचे Влад कारो हो सुछ руки आ 논े ये कौन है तुम्हें पता है कौन है बहुत बड़ी मिनिस्टर है गिया ये चोर नी है एक नमबर की नहीं बेटा ये पिंकी है पिंकी हो या मिंकी हो लेकिन ये एक नमबर की चोर नी है अरे ये मेरी बेटी भावना तुम्हारी बचपन की दोस्त तुम इसके पीछे पिंकी सब्सक्राइब करके घूमते थे यह आपकी बेटी यह क्या से जो भी मुह में आ रहा है यह मेरी बेटी है और यह अंडरकवर पुलिस ऑफीसर है मैंने तुम्हारे पीछे इससे तुम्हें पैक अप देने के लिए भेजाता देखो जो कुछ भी हुआ ना वह मेरे मताबी कि ह सुरी विक्रम पर मैं भी इस डिपार्टमेंट की ही हूँ तुम्हें पहले नहीं बता पाई डिपार्टमेंट वोले कोई एक दूसरे को मौर सकते हैं क्या नहीं वो तो गल्ती से हो गया मैं तो वहां जौज को शूट करने गई मैं तुम्हारे साथ कभी थी ही नहीं मैंने तो पहले ही कहा था कि लड़की कुछ चला गया लेकिन आपने मेरी बात ही नहीं क्या बोला था जैकी चैन बावना बोला था अब देखिए उसने क्या किया तो मचसे बहुत नाराज हो ना विक्रम विक्रम तुमसे बहुत नहीं करूंगा लेज विक्रम आप लोग यह शोर मत करिये उन्हें दवा देने का टायम हो गया है प्लीज आप लोग बाहर जाए विक्रम ना पेटी चोड़ो मुझे मेरी बात मानो इस वक्तिसे छोड़ द सर क्या हुआ क्या वो आपकी चड़ी दोस्ती क्या गई वो क्या कहां तुने सब सुन लिया सर मैंने डिशाज कर दिया चलो चलते हैं चली चलिए सर मां इते परिशान क्यों हो मैंने तो उसी दिन कहा था कि विकरम को सब कुछ सच सच बता दो पर मेरी बात कोई सुनता ही कहां इसकेस को hacker तरीके से हेंडल करना था इसलिए मैंने इससे कहा था कि तुम विक्रम को कुछ भी मत बताना तुम दोनों चाहे कुछ भी कहो लेकिन विक्रम इस वक्त इसका चेहरा भी देखना नहीं चाहता बताओ अब क्या करोगे मां आप विक्रम की टेंशन मत लो मैं उसे किसी पितरा मना लूँगी आप मुझ पर छोड़ दो नो वे कॉंप्रमाइस का चांस ही नहीं है अपना काम मैं खोदी कर लूँगा उसके लिए किसी के मदद की जरूत नहीं है समझ गए ना अजा सुन वो सा बात छोड़ रात के ख आप पीलो तुरंद आराम मिल जाएगा ऐसा क्या अभी पीता हूं अब पूरी तरह से निकल गई सब आपने मुझे दे दिया तो आप क्या खाएंगा बुले अब तू खाले तेरी खुशी में मेरी खुशी है ओके थेंक्यू वैसे यह मुर्गा बीमारी से मर गया था तो सुचा वेस्ट करने से अच्छा बना कर तुझे खिला दूं लेकिन मेरी लिए तो फ्रेश है चु बेटा करांतिवेर खड़ा हुआ तो गोली बार मैंने तो ऐसे ही मजाग किया था चलो ख़ले सुबहा काम पर लगना है न तुझ मैं आउंगा बोलकर सब फूल लेकर खड़े हैं यह सब किसलिए मैंने तो पस अपना फर्स निभाया है आपके लिए नई सर पीछे जो मैडम आ रही है उनके लिए है यह तो ठीक है बस मैंने मेरे लिए सुचा था ओके क्या सर एक चोड़ी को पुलिस बना दिया ने लिग सर कमिश्णर की बेटी है यह अब देखना इसका मैं क्या करता हूं अब आएगा असली मज़ा यह क्या सर कैसी बेंसाफ ही है मारा आपने और हार उसे पैना रहे हो लो अरे वो नहीं यार वो देख सब लोगे ने कैसे फैशन चो बना कर रखा है ना वो सब मुझे पसंद नहीं है यह सब खाली पिली के शौग लगते हैं तो सर आप भी कुछ ऐसा ही कीजे मैंना में डालूंगा समझा तभी तो सच्चा पुलिस कहलाऊंगा अपनी लेवल तो अलग है ना इसलिए तो सर इसलिए आपको कोई नूर ही रखे दें लाइक विक्रम मैं आपको अंदर को आने के लिए कहा है सर तरी मैडम ना चलो अंदर चलते हैं आईये सर मैडम विक्रम कैसे हो तुम बहुत अच्छा हूं इतनी जल्दी ड्यूठी क्यों जॉइन कर ली आपको क्या तकलिफ हो रही है वो क्या है ना कि चार दिन छुट्टी ले लेते तो अच्छा होता नहीं लूंगा आराम तो कर सकते थे ना नहीं करूंगा लगता है तो मभी तब मुझे भी बहुत तकलिफ होई थी वाँ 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 क्या एक्टिंग करती हो तुम दगडू फिल्म के भानू के बतले तुम्हें एक्टिंग करनी चाहिए थी बहुत बढ़िया परफॉर्मर हो प्रॉमिस विक्रमें आट्टिंग नहीं कर रही हूं जरा बोलने की कोशिश की है तुम ही प्यार की बाते करने लगे थे इसलिए मैं तुमसे कभी बात नहीं कर पाई लेकिन फिर जिस दिन तुमने मुझे रोज देकर प्रपूस किया था उस दिन तुम मुझे पसंद आ गए तुमसे प्यार नहीं होता तो मैं ऐसे नाटक क्यों करत दो चाहिए लाजा मेरे बात मुझे लडकी नहीं चाहिए लडकी यार और साप ने वला सिर्फ छग सबार करते हैं इसको तुम में तुम मेरे पाप को पीच में तुम मैं तुम्हें तुमने मुझे वाली दी हम ठीक है लेकिन जाने से पहले बात बताऊंगा वाट पासाँ ऑर पासाँ ना तुमने मुझे जब क्यों कि जब मुझे दे सकती हो तो मैं छोड़ दूंगा गया है मैं कौनों चَंति हो टीट फॉल्ट एमार मूह लॉगो तो कॉंटर फील्ड पर मिलो तो ऐनकाउंटर अब चलता हो सब्ली सभी लोग कुलू मनाली जाने का प्लान करते हैं सर-मचमनारी में प्लान सब्ल ने पूपता है समझे नंदा गुपता ना मैं कभी भी गुपसवाल पूछता रहता है नालाय कहीं का भाई बहुदे दिनिकल nóulfi मुझे भाँ पीछे पटे रहते हैं अब लड़कों को तो हम took the और हीरा ही मिलना चाहिए चलब चलते हैं सर आपके बारे में सब कुछ जानते हैं आप चश्मा पहले लीजिए मैं उन दोनों को वाउन करूँगा सर सर आपने हमें बुलाया तुम लोगों से इस तरह के बैवहार की मुझे उमीद नहीं थी सर मैंने क्या किया सर यह सब क्या है हमेशा तुम दोनों का जगड़ा लोग मुझरिमों का कंप्लेंट करते हैं यहां पुलिस पर ही कंप्लेंट किया जा रहा है मुझे शर्म आ रही है जॉनी के केस में मुझे ज्यादा क्रेडिट मिला है इसलिए जल रहा है सर बात बात पर क तो मैं तुम दोनों के खिलाफ एक्शन लूगा सॉरी साथ सॉरी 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 आउट नॉंसेंस अब हो गए ना मंगलारती आप खुश है ना तू मैंने सुना था कि शनी आपके आस पास घूमता है लेकिन वोयटिन पहन कर भी घूमता है यह मुझे पता नहीं था हां मुझे भी बहुत नहीं था कर भूतनी भी साड़ी पहन कर घूमती है मगर यूटिन सल्थ हेसा बोल रहीं था अईसे जगह तुमहरा ट्रांस्फर कराओंगे जहां पानी तक नसीब मुमगा हम एक बार सल्युट कर लोगे तो मैं तुम्हें माफ कर दूंगी ऐं क्या करें सेलीट कर लोनों के बीच क्या सीरेस बात है नहीं कुछ नहीं सर वह जड़ा केस की बरे में करियान सर आय तो तुमने देखा नहीं क्या मेरे पीछे आखे थोड़ी ना लगी है मैं कमिन सर कमिन तो प्रताप, आरादिम अडर केस में कोई प्रोग्रेस हुआ की नहीं? नहीं सर, अभी तक 470 सस्पेक्ट की इंग्वारी कर चुका हूं सर, मोबाइल से लेकर CCTV तक जाच कर चुका हूं, लेकिन अभी तक कोई भी सबूत हाथ नहीं लगा है सर। एक्स्ट्रा मेरिटल अफेयर्स या कोई फैमिली डिस्प्यूट्स था क्या? उसकी भी चानवीन की है सर, नो डिस्प्यूट्स, नो फायर्स, लेकिन पहली बार ये केस सॉल्व नहीं कर पाया सर। अब तुम इस तरह से कह रहा हो, तो इस फायल को सील रिपोर्ट डाल कर क्लोज करना पड़ेगा। हाँ सर, मुझे भी वही लग रहा है। इसलिए मैं अपने अपने टीम को कह चुगा हूँ की कोशिश करके ना काम होना मुझे पसंद नहीं। तो आई कुट। तुम्हारे जैसे ओफिसर्स की जरूरत हमारे इस डिपार्टमेंट को है पताब। नहीं सर, ऐसा नहीं हो सकता सर। देखो मेरी बात मानो, नेक्स्ट वीक सीम आ रहा है। उनकी सिक्यूर्टी समान लेना। सर बट प्लीज। यू केन गो ना। ओके सर। अधिमर्डर केस में कोई सुबूत नहीं मिल रहा है। लेकिन वो लोग उसे सॉल्व करने के लिए कह रहा है। बहुत कोशिश की क्या करूं कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मेरा तो दिमाग खराब हो रहा है। इतनी टेंशन क्यूं ले रहे हैं आप। पिंकी और विक्रम में भले ही जगडा है। पर दोनों मिलकर केस सॉल्व कर लेंगे। क्या कहा। दोनों को साथ में भेज़ दू। हाहा। हाई बोस। बढ़ो। बोस। इम्तियास। खोडा सप्लाय है। पाल निकाल। बेतरीन मॉडल साथ मैगजिन लोड करके दूप्या। मेरे पास गन मैगजिन बढ़ने का टाइम नहीं है। और तेरी ये फालतू कहानी सुनने का भी टाइम नहीं है। मेरे सामने काम की बात किया कर। सॉरी सर। क्यों बहुत यह ओरिजनल तो है ना। सर। पक्का ओरिजनल ये साब। बस। आजा। ट्राई करते हैं। देख मुन्य शेर के साथ खिलना इतना असान नहीं है। शेर जंगल का राजा होता है। बिल्कुल मेरी तरह है। समझ क्या ना। मुझे धंदे में गदारी पसंद नहीं। जो भी दोखा देता है उस गदार का सरकलम। समझ गया। ठीक है। चला जा। यस बॉस। चलो काम की बात करते हैं। हाँ बॉस। बहुत रिस्क हैं सर। अच्छा। मेरी बात तेरे भेजे में नहीं कुछी है। एक बात बता। ये दुनिया दिखने में कैसी होती है। गोल होती है साब। क्या कहा। बिना रिस्क के कुछ नहीं होता। तुझे पता है। इस रुपए के सामने पुरी दुनिया जुकती है। एक बार अगर तुम्हें पैसा कमाने के लद लग जाये न। तो फिर इस दुनिया में तुम्हें कोई भी जुका नहीं सकता। यह वो नशा है जो सर चड़के बोलता है। और मेरी बात अपनी गाठ बांध लो। मैं मरने से पहले अपनी समाधी नहीं बनाता। यस बॉस। हलो। गबरेल माइ फ्रेंड। तुम इसके साथ जाओ। ओकी बॉस। चाहे कुछ भी हो जाए मैं इस केस को क्लोज नहीं होने दूँगा। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि पहले ये केस प्रताप मिश्रा हैंडल कर रहे थे। लेकिन अब ये केस भावना और विक्रम के हाथों में ट्रांसफर कर दिया गया है। मैं आराध्य मडर केस को तुम दोनों को सौप रहा हूँ। तुम दोनों मिलकर इस पर काम करो। सर। इसके साथ क्या। मुझसे नहीं होगा सर। चाहो तो बंडी पुरा चौकी के पास डंडा पकड़कर बैट जाओंगा। लेकिन इसके साथ काम नहीं कर पाऊंगा सर। सर। इसके साथ किसी केस पर काम करने से अच्छा है कि आप मुझे ट्राफिक हवल्दार बना दे। चुप हो जाओ तुम दोनों मिलकर इस फाइल को देख लो और केस को जल से जल सॉल्प करो। जाओ मैं इसे शोकेस में रखने जा रहा हूं क्या मुझे भी स्टड़ी करना है जो इंसान घर पर बैठ कर सिर्फ बॉटल ही ओपन करता है उसके पास फाइल उपन करने का टाइम कहा होगा दो मुझे घर में जाकर सीरियल देखने वाली को भला सीरियसने कहां से आ सकता है चोड़ो मैंने कहाना चोड़ो तू दो दिन में पढ़ने वाली मैं इसे दो सेकंड्स में पढ़ लूँगा तेरा टूजी है तो मेरा फाइफ जी है फॉल फास्ट डायलोग बारने में ये कभी पीछे किया फॉल ने रहता है? है, हट्ट! झाल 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 पूस्ट्ली अक्यला लड़का है देखकर शादी करने के लिए महुनी आई होगी ऐसा लगता है। पहले पता होता तो बारा बजी में मंगव सुत्रबान देता था। यह सब मेरी किस्मत है। तो डरना मत विक्राम अपना बाउस कौने पता है। अनुमान जी जिनोंने पहाड उठाया है और जो दुश्मनों को गाड़ देते हैं। अनुमान भक्तों को तो डरने की कुई ज़रोती नहीं है। आने दे। मैं वागवान देखें कल रात से समझारा हूं लेकिन यह समझने की कोशिश ही नहीं कर रहा है। क्या हुआ दसर आपको बसवा अपने घर में कोई शादी शुदा चुड़ल आई है सलगता है मुझे। ना यहां चुडएल है ना कोई भूत यह देखिए गले में तो भगवान की माला है लिकिन टीवी पर सिफ भूतों को देखते हैं और वो भी लाइट्स आफ करके बैठते हैं तो मेरे बारे में ऐसी बातें मत करो मैं कौन हो अनुमायन जी का भगत हो गदा आत में पकड़ कर देखेंगे ना तो ब्रहाँ बहुत को देकर इतना डरना क्या है तुम तो बिना मेक अप कई भूत नहीं लगता मैं तुम्हें रजीने सारे देवताओं को बताने के लिए के खूपसूरती क्या होती है इस भावना को बनाया है तुम्हें अच्छा अधी रात को शमशान से आकर अपनी तारीव कर रही है कोई तो इसे समझाओ मैं तुम्हारी शकल को देखना भी नहीं चाहती सर ने बुलाए इस पी आई हूँ थैंक्स आपका यहां आने का काम पूरा हो चुका है अब आप जाईए इनको खर पे छोड़ गया जा मैं खुच चली जाऊंगा गुरुजी मेरे कमरे में मुझे सोने में डर लगता है तो आप बोरा ना माने तो मैं रूम शेर कर लूँ तो अच्छा रहेगा यह बेवकूप कहींगा इस चीते को अंग्रक्षे की कोई ज़रूरत नहीं है चल जा निकल निकल सर सर एक बार सोचे तो सब लोग चले गए यह चुड़र कहां चिपी होगी अरे बस वह जाके कॉफी ले किया सर बहुत ही दुख़ा है हां सब क्यों रात बर जाकर मंत्रों का जाप कर रहे थे क्या मेरे मूह नहीं लगती तो इसका दिन नहीं निकलता है ऐसा लगता है वह अर्विंद आ रहाद ह है है बता दो कि वह केस वाल टेबल पर ही पड़ी हुई है हाड़ी गड़ी जाकर कॉफी लेग आओ चलो जाओ चल्दे कुछ लोग तो कहते थे कि मैं 4G 5G स्पीर वाला बंदा हूं एई विख्रम कर दो कि वाल मैं 4G इए रहा है वह जाओ है चल्दे कर दो किवड़ी जाओ है विए वाल टेड़ी जाओ कर दो कि दो कर दो कि आधे चलो है अरे वो तो आ रहात है कि दूसरी बेटी अंकिता है ना अच्छा बताओ यह यहां कैसे आई ब्रेट खाओगी बेटा हाई विक्रम कमिशनर ने मुझे ड्रॉप करके अर्मान अराध्या के केस को तुम्हें ट्रांसफर किया ऐसा मुझे पता चले धान मत देना उस केस में कोई कलू नहीं मिला इसलिए केस को क्लोज करने का सोचा था लेकिन सर उस केस में एक नया मोड आया है अर्वी नाराध्या की दूसरी बेटी मिल गई है अंकिता मिल गई है इसने कुछ बताया क्या वो विक्रम इस बच्ची को बहुत तेज बुखार है जल से जल डॉक्टर के पास जाना होगा अं मैं आपको बाद में कॉल करूं बच्ची को बुखर है तो डॉक्टर के पास लेकिए जाना है ओके ओके करी ओके अंकिता कहीं चोट तो नहीं आई चलो को बाउना जागर पानी लगरा है हलो समालो हां वेर इस गॉन हां चोड़ो चलते अंकिता कहाँ चली गई अंकिता कहां चली गई हां उम्किता कहां प्राद्ड़ों हां उड़ों हां प्रा त Sich अंध झाल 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 हुआ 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 है हुआ है विक्रम भावना कैसी है नथिं टू वरी आंटे वो आराम कर रही है इस वक्त मैं भी शेहर में नहीं हूँ मेरे आने तक प्लीज उसका ख्याल रखना बिटा आप चिंता मत कीजिया आंटे मैं सब संभाद लूँगा विक्रम आप है है लूजर क्यों बच्चों के यह से अब मैंने क्या किया है अब मैंने क्या किया है क्योंकि हाथ पर चोट लगी यह बुखार रहा है और यहां अब थेंड में खड़ी ओं अच्छा तुम्हें तुम्हें मेरी फिक्र कप से होने लगी क्यों नहीं कर सकता क्या क्यों कर रहे हो वह क्या है मैं तुम्हें तुम्हें मैं तुम्हें तुम्हें मैं तुम्हें से प्यार करता हूं इस बात पर मैं याकीन कर लूं क्या मेरी आखों में आखें डाल करका हूं ठीक है आखों में आखें मिलाता हूं मेरी आखों में सिर्फ प्यारी नहीं है पिंकी भी है आकरार अपतिश छी आखें अजयुँझ नहीं में त्लीक कीया लुटन भया तर्दवि effा ओं विंकी आखें ए लागरणा कुछे कोशनिघ आखें एचक भूत आखें लगता है अंकिता रो रही है अंकिता क्यों रही हैं अंकिता क्या हुआ यहां आओ क्या हुआ बच्चा क्यों रो रही हो अगर आप लोग जाओगे तो पुले संकल गन लेकर आएंगे गन लेकर आएंगे कौन उस दिन रात को बाहर बारेश हो रही थी हम लोग घर में लोग अच्छिपी खेल रहे थे पापा बैटकर काम कर रहे थे मैं और राजबत दोनों मिलकर एक जगह पर छुप गए थे देदी ढूंड रही थी उस दिन कोई दो अंकल घर में आए मम्मी पापा और बहन को शूट कर दिया वो लोग देखना में कैसे थे एक को देख पाई लेकिन मैं छुप गई थी ना इसलिए उसको नहीं देख पाई अंकल आप उन गंदय लोगों को सजा दिलाओगे ना प्रामेस प्रामेस कोई छोटा सा एविडेंस भी नहीं मिला सीसी टीवी डीवी आर भी मिस हु अच्छा वो किसके बारे में था और क्या था उसकी डीटेज्स तो मुझे पता नहीं है सर सर सच कहूं तो वो कारून के खिलाब रहने वाले ड्रक्स माफिया के खिलाब जाच कर रहे हैं उनमें से किसी एक ने उन्हें मार दिया होगा सर इस एरिया में दो सिगनल्स है एक सिगनल पर कैमरा है और एक सिगनल पर कैमरा नहीं है मैं यह तीन महindestate इसे काम कर रहे हूँ सर तेंकि सर इतने लोगों से पूस्टाश कर रहे हैं और कोई क्लू भी नहीं मिल रहा है अब भगवान कोई क्लू देना पड़ेगा सर करेक्ट वो भगवान ही देंगे है हाई विक्रम एनी प्रॉब्रस एक क्लू मिल गया है ओ वाट क्लू विक्रम सर अंकिता ने कुछ बताया क्या अंकिता से कोई भी वाइटल इंफॉर्मेशन नहीं मिलिये सर लेकिन तुम अभी क्लू की बात कर रहे थे यह सीडी सर मर्डर विक्टिम होने वाले टाइम पर भगवान का त्यहौर चल रहा था उसमें त्यहौर में कुछ सबूत मिलेंगे सोच कर यह सीडी लिकर आया हूं सर इसे देखे तो शायद कुछ सबूत मिल सकते हैं ओ गुड या या गुड गुड इसलिए तुम्हें दूसरा कोई नूर हीरा कहते हैं कि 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 फॉर्वाडिंग स्टॉप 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 ओ शिट इस स्टेशन में GPS नहीं है क्या क मुझे लगता है कनेक्शन लूज है स्टॉप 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 शह नई गाड़ी रेजिस्टर में नहीं हुए है नो वरी विक्रम बेटर लग नेक्स टाइम मैं हर दिन का अपडेट पता करता रहूंगा अगर आपको कोई अतलाज ना हो तो जरूर सर नो प्र सौरी अंकल इट्स ओके बच्ची को बिस्किट लाकर देदो सर हम लोगों के लिए भी बिस्किट दूंगा ना तुम्हारे साहब और मैडम को हां सर सिर्फ बच्ची के लिए लेकर आओ हां अब हम क्या करेंगे कर दो बाल करेंगे और कितना दिन लगेगा उसे ढूड़ने में थुड़ा टाइम दे दीजिए और कितना टाइम चाहिए वो कोई चंगल में छुका वो गिरप्पा ने क्या वो राजप्पा है तुम क्या करोगे मुझे नहीं पता लेकिन उस विक्रम के हाथ लगने से पहले उस राजप्पा का चप्टर कलोज करना है गेट आउट सब्सक्रावर से बात करके डेटेल्स कलर किया सर इसमें एक कर प्रताप सर इसलिए उस दिन किसी भी कस्टमर नेटवर्ग आराद की आसपार डेटेक्ट नहीं हूआता सर सर वो टावर के डेटेल्स इसमें है सर पावार ने दिया है इन में से कोई नहीं है तो उस कार में काउन था कोई खत्रना का आदमी मैनिपुलेट कर रहा है वो कहा है तो अपनी टीम लेगर वहाँ पहुंचा मैं आता हूँ मरते वक्त गलती किया तो बचने का कोई चांस नहीं होता गभ्यल हो अपनी श्रवाँ एड़ कर दो अपनी है विद्धा अगे जाके जुंड़ और तू तो गया अब कैसे बोलेगा एक सारी विक्रम काहीं मिला से भाग किया वो ऐख जारे विक्रम वाट्स और नेक्स्ट मुव्व बच्चा यही है क्या बो कि एए ऐसे क्या देख रहे हो देखो नहीं हाँ शादी से पहले यह सब गलत होता है शादी से पहले अगर लड़की का फायदा उठाए ना तो कुंफू करके जिंदेगी बड़ के लिए तुम्हें घर पर बिठा दूँगी मेरे बॉइफरेंटों तो क्या हुआ नो विकी न कि बहुत बड़ी सुंदरी हो गया इसे देखकर अपना कंट्रोल खोकर कुछ नहीं कर सकती हो तो बोल्डियों की कॉंफू करने आता है मुझे इस वेट में वेट में वेट में वेट में अब एक स्केच निकला था ना उसने गरुडा चैनल पर किसी फिल्म एक्ट किया है तो उसका प्रोडक्शन मैनेजर को ने इसका पता लगाते हैं और वहां जागर पुश्टाच करते हैं अरे सुनो बास के सामने मेरी इजट मत उतार देना है अरे बसवा हां सर्व मैनेजर का है जरा पूछ हां हालो कहां पर हो क्या यार तुम लोग भी पुलिस के साथ कैसा कर रहे हो ठीक है ठीक है जल्दी आ जाओ सर्व बैंक में के रहा है सर्व आप बहुत खुश दिखाई दे रहे मुझे थीएटर में हिंदी सिनेमा रोड पर शूटिंग देखकर पता नहीं मेरा दिल बहुत ही खुश हो जाता है यार मुझे भी ऐसे होता सर्व आपको हिंदी में कौन सा हिरो पसंद है सर्व तुझे तेरे नाम में कौन सा अक्षर पसंद है मुझे तो सारे अक्षर पसंद है सर्व क्योंकि नाम में सारे अक्षर इंपॉर्टेंट होते हैं जैसे नाम के लिए हर एक अक्षर इंपॉर्टेंट होता है बिल्कुल उसी तरह हर एक एक्टर चित्रकला के लिए इंपॉ यहाँ हम सब को एक होना चाहिए और सब को एक दुसरे का साते देना जाए खाया है आप की बाते यहां नहीं यहां लगी है सर है अच्छा तो डीर्येक्टर को है मैं ही डाइरेक्टर हो सर श्री नर्सिम राइगि हो तो बस्ट ऊइस्ट ऑफल सर आप लोग आने वाले हो ऐसा तो पूरे सट का चक्कर मार लेते हैं ना कौन हीरो है को और नाई है देख लेते हैं गुड आइडिया चल चलिए आइए सर ओ देखा एक फिल्म बनाने के लिए कि अच्छा लगाया था अब कौन सकता है हीरो सर आपको नहीं मिला नमस्ते सर अरे सुर्व इसक्रिप्ट लेकर अच्छा जाए डिए डिए गधाने के लिए जाए डिए जाए बिए भी जाए देख प्रफ़ इस दोब कर तो आपके लिए जाए लिए अच्छा नमस्ते नमस्ते माजी अम अल्लाबली से आए है यह मेरा बेटा शिपू है मैंने इसे मेहनत मजदूरी करके पाला है लेकिन अभी आत्मत्या करने की कोशिश करता है मैं कब से पूछ रही हूं कुछ नहीं बता रहा साहब आपने तो बहुत लोगों की जिन्दगी बचाई है आप बहुत महाने साहब इसको अच्छी बाते बताकर आप इसकी जिन्दगी बचा सकते हैं बचा लीजिया ना साहब मैं आपके पैर पड़ते हूं ठीक है मैं देखता हूं सच बताओ क्या हुआ बात क्या है भाई मैंने एक लड़की से प्यार किया था भाई वह मेरी पडोसन थी मुझे बेवकूब बना के चली गई मे लेकिन मरने से पहले मेरा एक काम करोगे तुम बिल्कुल करूँगा भाई ए मंजो हूं यह ले भाई यह ले पकड़ भाई मेरा हाथ काटोगे क्या क्या क्यों भाई इस हाथ को बहुत जल्द bाजी है इसलिए क्या जल बाजी भाई बाल जाड़ने गया था तो चार बाल निकल गए इसलिए भाई क्या बाल जड़, जल्क till यह तो बार जान गई तो दोबारा नहीं आ सकती आपकी बाद ठीक है भाई लेकिन बिना प्यार के मैं कैसे जिन्दा रहा हूं घर पहुंचने में दस मिनट देरी होती है तो दस भगवानों के आगे हाथ जोड़कर वेनती करती है इसे तुझे प्यार नहीं दिन रात वेनत करने वा तेरी आँखों के सामने अपने लिए किंग्डम बना ले तभी तुझे छोड़कर भागने वाले लोग तेरा आटोग्राफ पाने के लिए लाइन में खड़े हो जाएंगे इस दुनिया का यही दस्तूर है तू सिर्फ दो लोगों पर भरोसा कर एक तुझे जरम देने वा साजा बंद कर रहेगा ठीक है आज से मैं आपसे वादा करता हूं मैं अब मरने के बारे में कभी नहीं सोचूंगा कभी नहीं पहले अपने माता-पिता को खुश रख समझ गए ना उन्हें हमेशा खुश रखना ठीक है आपका बहुत-बहुत धन्यवाद साहब आपका है ठीक है चलता हूं मैं आज के बाद से मैं आपको खड़ी दुख में दूंगा बुद मॉर्णिंग से नमस्ते सार सर ये सिंग करना है ठीक है ठीक है आता हूं से है कौन है वाँ बाहर लिका लो है अरे ट्रॉली और आगे लो ओ एलो विक्रम हेलो सर बैठिये ठीक है आप से मिलकर काफी दिन हो गए हैं सर आज मिला तो खुशी हो गई मुझे भी आप यहां कैसे सर अरविन और आराध्या के केस को मैं ही हैंडल कर रहा हूं मैंने भी पेपर में पड़ा है वो बड़ा क्रिटिकल केस है ना जी हां सर बट अभी हमें क्लू मिला है सर व अगवान के मंदिर में रज जाने का रास्ता देते हैं लोग यह पता नहीं लेकिन हम जाते हैं तो हमें रास्ता देते हैं हां हमारे आसपास दो तरह के लोग होते हैं एक हमारी हां में हां मिलाने वाले और दूसरे हर बात पर इंकार करने वाले तोनों ही डेंजरस होते हैं आ में हां मिलाने वाले अपने गलती कभी नहीं मांते और इनकार करने वाले कितना भी अच्छा काम कर लो वो नहीं मांते अगर हम अपने दिमाग से चले जो चाहे हासिल कर सकते हैं बिल्कुल सही का सर अगर हमें मंजिल तक पहुंच रहा है तो अपने ही रास्ते से चलना होगा सर शॉट रेड़ी है हां आता हूं ओके विक्रम फिर मिलते हैं मेरी तरफ से तुम्हें हमेशा सपोर्ट मिलेगा यह सब्सक्राइब मैनेजर की कोई खबर नहीं मिली है उसको फ हां सर वो पांच साल पुरानी फिल्म है अब वो मेरे टच में नहीं है सर वो कहां है कोई नहीं जानता बट सर उसके साथ रहने वाला एक है सर ए रिचर्ड इदरा हलो हलो बस्वा सार तुमने जो स्केज बनाया था वो दिखाना हां है डियो नो इस का है ओ गैब्रियल यह वोगोर पांच वर्य इस स्टेन आ डोंगोट अच्छाय नहीं नेम आफ टाट ब्लक स्नोग अब कुए है कंष्ड कर आद अट यहां अकेली क्यों है एक विक्रम का है श्मार्ड के स्में एक सस्पेक यह मिली है वो उसे कस्टडी में लेने गया है सर इस बार टार्गेट मिस्स नहीं होगा एक एक में लेने बार्गेट में लेने लेने लेकते है से नहीं है सब्सक्राइब करनेक्शन अभी कट हो गया है सर हेलो मिस्टर अभी चो रिकाउड हुआ उसका सिसी टीवी फूटेज मुझे दिखाना सर सिसी टीवी कैमेरा का कनेक्शन तो अभी कट हो गया है वही फोन पे में बोल रहा था सर उसके जेब से एक मॉल के पारकिंड टिकेट मिला है कर दो बोल रहा है हाँ सर हाँ पवन मैं गेबरियल का नंबर भीचता हूँ कल बारा बजे उसने किसी को फून करके मीटिंग की है उस मीटिंग करने वाले आदमी ने किसी और को कॉल किया है उन दोनों नंबर्स को ट्रेस आउट करके मुझे उसके डीटेल्स दे दो ओके सर देता हूँ इस ट्रक्स पेडलर्स का केस फाइल का है फाइल रूम में है सा इस ओके मैं देखता हूँ करिया हूँ कि अंकीता पर अटाइक हुआ राजाप और गेबरियल को भी महा ड़ा मैं इतना सावधानी से कर रहा हूँ तो भी कोई मेरा पीछा कर रहा है कौन हो सकता है यह तो सोचने वाली बात है हाँ पवन गेबरियल को जिस नंबर से फोन किया गया था वह इमरान पाशा का है वो एक भाग ब्ला ट्रग्स पैटलर से से सर उसने 943-2555 पर फोन किया इस नंबर का तार ग्रैबियल और इमरान पाशा से जुड़ा है सर यह किसका नंबर है सर एक मरियप्पा नाम का आदमी है बट उसे मरेवे तीन साल हो गए है सर किसीने फेक डॉकमेंट्स देकर इस सीम को खरीदा होगा ये नमबर हमेशा स्विच्ट ओफ रहता है सर और कभी-कभी ओन भी होता है सर अरादिया मर्डर केस के लोकेशन पर ये नमबर एक्टिव हुआ था सर अच्छा तुम्हें काम करो इमरान का नमबर और वो 555 नमबर कनेट करो और जैसी काल होता है मुझे बता देना हाँ जरूर सर थैंक्यू काउन हो सकता है हेलो हाँ बोलो पवन सर इमरान पाशा का नमबर स्विच ओन हुआ है लोकेशन कहां का दिखा रहा है ओल्ड एरपोर्ट रोड सर अच्छ ठीक है तुम मुझे वो लोकेशन भीजो मैं वहीं पर जा रहा हूँ सर वह 555 नमबर उससे बात कर रहा है अच्छ उस नमबर का लोकेशन कहां पर दिखा रहा है सर वह आपके है अरिया में जूरी सेक्षन के आसपास मैं जाओं वहाँ पर कहां पर सर बार मिनिट की दुरी पर पवन मुझे एक्जाक लोकेशन सेंड करो आपके है पुली स्टेशन में दिखा रहा है वाट? हाँ सर अमारे कुली स्टेशन में? हाँ सर आपके है आपके है इमरान, मैंने 10 गिंग पिंग ड्रग्स पैडलर्स का डिटेल्स कलक्ट किया है इमिडियेट उनका फिप पासपोर्ट बना कर उने बाहर भेज़ दो वो जितना डिमांड करेंगे उतना पैसा दे देना नगोसियट मत करना वो ड्रग्स को यह और नहीं डिल कर रहा है वो हमने ही किया है वी बिल बिल फास्ट वान्स हाट केक के जैसा सेल होगा वी केन मेंट दा मनी एक बात और अभी मैं पुली स्टेशन में हूँ जरूरत ना हो तो इस नमबर पे कॉल मत करना डारेक्ट वू स्टे पे आजाना ओके बॉस बाए पवन सर कॉल कट हो गया गया जेस्ट अभी कट हो है सर अरध्या मडर केस वारे नमबर का में लोकेशन मिल गया है सर पंकिता मिल गई क्या इसमें सिरिक कार परताब सर की है सर हेलो ए इमरान क्या मालिक बहुत दिनों बाद याद किया जेल में रहकर भी अपते में पंदरा क्रोड कमाने के लिए जेल में सेटिंग शुरू कर दिया है माल बेजोगे क्या अरे इसमें कौन से बड़ी बात है जितना चाहिए उतना भेज़ दूगा वो लोग स्टफ है वेजिटेवल का पफ नहीं गोदा में फूल स्टॉक है आप टेंशन क्यों ले रहे हो ठीक है काम कर उसके साथ एक लड़का आएगा उसे साथ ले जाकर उस स्टफ को कॉलिटी को चेक कर ठीक है हाँ फर्स टाइम पूलिस तुक अले ब्र object कर पोली सेल में इंठी हुई ती तो पूलिस बड़ी के लिए का था डू आप में ऐसी हमे再 बड़ गया था जौन नो पुलिस पापा टेलिंग लाइस नो पुलिस पापा ओपन यूर पैंट देख लो पुलिस पापा देख लो जुग जाओ एक बार ओके पुलिस पापा अरे खुछ तो पीछे घुप गया आपने क्या सोचा तहीं लोगी आप पपी देंगे पिसे अपना गहर समझ रखा है क्या सर्थ दिखाने के लिए बोला तो आप खुश हो गए खुशा दिया ना गढाता है सजा 252 एक मदद कर दीजिए मुझे छूड़ दीसकर प्लीज प्लीजे अईसा करते रहे ना कभी न कभी बाहर निकालूंगा टाइम टू टाइम खाना खाव इकर सो कर यहीं पर आराम करना साउधान मेरा वोगिंग स्टाइल देखा तो बट पर आप करो सार सार हेलो सर हेलो उस रेट डीलर ने फोन किया था सर उसने बहुत बड़े बिजनेस का उफर दिया है सर वो अभी वीकली 15 करोड का बिजनेस है जॉनी क्या है वो तो जेल में है ना इतने दिनों तक तो वो सालियन था फिर अचानक कैसे है सर उसने अपने काम के लिए किसी को रखा है जौनी तो अपना है बड़ पार्टी की करेंटी है ना बिल्कुल सर वो पार्टी को जगे और स्टॉक दो दिखाने के लिए ठीक है गोदाम दिखा देना बड़ सावधानी से वह के बौस ड़न है भावना इतनी जल्दी में कहा है वो नाइट पब्स का टाइम एक्स्टेंशन हो गया है उसकी बारे में पापा से बात करने जा रही थी और फिर आज अर्विंद और आराध्य का बर्दे भी है तो सोच रही थी कि अंकेता को सिमेट्री लेकर चली जाओं वो कहा है हमारा डानेमिक उसके बारे में तो पता नहीं सुबह से नहीं देखा उसे तुमने भी नहीं देखा क्या नहीं सर्व कि नाइन वनीट जीरो सिट डबल टू यह ना विकरम सहब के स्टेशन का नंबर है जानते हो ना वह अपना केस हौल करने वाले हैं हां हां मैं आ रहा हूं आरह को समझ में नहीं आ रहा है किस डील करने के पीछे पड़ो तो ऐसा ही होता है पूरा दिमाग लगाना पड़ता है एक ना एक दिन उट पाड़ के नहीं चाहता है यह सर और यह बाद तो एकदम पकी भी है ना सर भले आने में थोड़ा लेट क्यों ना हो अगर तुम्हें सा जाकर अपनी हद में रहना चाहिए विक्रम साब को देखने के बाद हद में रहना पड़ता है तो उस हद तक पहुंचने के लिए बाउंडरी भी तो होती है ना सिर्फ मैं तो यहीं जाता हूं कि सारे केस उनको ही मिले वही ठीक रहेगा यलो इस बैग में पैसों के साथ सा सावधान उनको कोई शक्क नहीं होना चाहिए चलो जाओ मैं यहीं पर रहता हूं तुम जा आज ही यह ना जॉनी डिलर की मिटिंग मैं निकलता हूं विक्रम के साल कियो हुए केस का सबूद जॉनी है भाँ करके यह पंद्र करोड की डिल विक्रम का यह नाटा कहां गया वो इस चाल से वो ज़रूर मर जाएगा बट मरने से पहले थोड़ा ट्विस्ट होना चाहिए पहले किस की बारी पहले कौन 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 क अंकिता को उसके मॉम डट के सिमिट्री पर ले जाना है भावना अंकिता उसके बाद इसकी बारी अब मैं वो फोटो डिटेल्स बेचूंगा उन दोनों को किड्नैप करके दो अलग अलग जगहों पे रखके लॉक कर दो मैं बाद में बताता हूं क्या करना है अब देखता हूँ कि इस खेल का राजा क्या करता है हाँ बोलिया न सर आय विक्राम कहा हो भाई मन शांती के लिए मंदिर में आया हूं सर मन्दिर में जाके भागवान का दर्शन जरूर करना चाहिए जरा अपने सामनी की तरफ देखो देखा तीधा परत्यक्ष दर्शन है वाओ तुम्हारे जैसा दिमाग वाला और ब्रेफ पुलिस आफिसर सिर्फ फिल्मों में ही होता है ऐसा है लेकिन अपने डिपार्टमेंट में भी है यह देखे बहुत खुशी हो रहे है विक्रम क्या कहते हो तुम्हार आप सब लग खिलोनों से खेलते हो और चेहरे पर मुखोटा लग अगर मेरे साब भी खेल रहे हो यह सब कुछ पैसों के लिए है विक्रम देखो पूरी दुनिया हाथ उठाकर सिर्फ दो लोगों को ही सलाम करती है एक मंदिर में रहने वाले भागवान को दूसरा उन अमीरों को जिसके पास पैसे होते हैं मैं मुखोटा बहन कर जिन्दगी जीने से पहले खाकी बहन कर अ जाता था तब मेरी लाइफ कैसी थी पता है क्या तुझे कितना समझाओं मैं तेरे पापा से बात करके तुझे नई गाड़ी दिलवा देती हूं स्टार्ट ही नहीं हो रही है मा इससे कुछ नहीं हुआ थोड़ी दिर में स्टार्ट हो जाएगा आये सर घर तक ड्रॉप कर देता हूं ज़रूरत नहीं जा कोई बात है साब आये बैठिये तुझे बोला ना चल निकल वो मेरे पुलिस टेशन के सहाब है उनकी पुरानी गाड़ी है इसलिए भी तक उन जेब में एक रुपए का शिक्का भी नहीं था क्या करता मैं हां कि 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 अ कि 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 अ करना है साथ लाग का खर्चा आएगा तुरंत भर दो सर इतनी जल्दी में पैसों के इंतिजाम करने में अमांट की क्या जरूरत है सर आपके मां तो मर चुकी है बॉड़ी मॉर्चरी में है जाके देख लीजे सर सर अंदर मां जाएं सर पहले पैसा भर ना होगा बॉड़ी नहीं मिलेगी अंदर मां जाएं सर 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 अरे जाने दो भाई पुलिस बना है सहाब आप यहीं रुके सर यह अपने थाने के एरिया में लाइब बैंड ओपिन करने जा रहा है और वो चावल उगाने वाली जगह है कांजा की खेती होगी तो अच्छा होगा ना सर सिर्फ इतना ही सर एए लारे जल्दिला चल्दिला हाँ सर आपने हाँ कह दिया सर आप देखे मैं कितना पैसा लाता हूँ उसे दिन मैंने फैसला कर लिया करोडो करो रुपे कमाना जो पता है इनसान की वैल्यू नहीं होती पैसो की वैल्यू होती है हर घर में टीशू पेपर बातरूम में होता है लेकिन कागजात को लॉकर में छुपाते हैं वो कागजात उनकी संपत्ती होती है उसी तरह इंसान को टिशू पेपर की तरह यूज करके फेग देते हैं विकरम, यही इस दुनिया की गड़वी सचाई है, इसलिए हाथ से गिरे हुए सिक्के की कीमत मैं चानता हूँ, अब तुम ही बताओ, मैंने कुछ गलत किया है क्या? गलत है सर, I'm really sorry for your loss, जेल में रहने वाला हर कैदी अपनी-अपनी सेंटिमेंटल स्टोरी बताता ही है, उसे सुन कर आसू पहुंच कर उसे बचा तो नहीं सकता है ना, जब गलत काम किया है तो उसे सजा तो मिलनी चाहिए सर, और कानून भी यही कहता है, Stop it Vikram, मेरा brainwash करने की कोशिश मत करो, मैं तुम्हारे फोन पे एक वीडियो भेजता हूँ, पहले उसे देख लो Damn it दोनों अलग अलग लोकेशन में है, तुम एबिडेंस को डारेक्ट मेरे पास लेकर आओगे तो दोनों सेफ हो जाएंगे अगर एक को सेफ करने करें, तो दूसरा अपने आप मर जाएगा Your time starts now Vikram कहाँ विक्रम, अभी तक एबिडेंस लेकर नहीं पहुँचे लेकर भी नहीं आओँगा अच्छा, फिर भाव ना और रंकिता अल्रेडी मर्द बन कर निकलाओं तब तो हो, तुम्हारी लवर के जिन्दगी खतम, बेचारी उसको आप कौन बचाएगा दुरियो धन के पीछे सौ लोग कौराओं है तो इस अर्जुन के साथ कृष्ण नहीं हो सकता है क्या इस अर्जुन के बेच्ट सुद्टर्ण के साथ कौराइगा झाल झाल कि अब भी विखत है विकरम, एबिडेंस मेरे हवाले कर दो, वटना कोई नहीं बचेगा, तुम भी नहीं समझ गए? झाल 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 इतनी पवित्र खाकी पहन कर ऐसा घटिया काम करने का आपका मन भी कैसे किया सर? इसे गलत काम करके आपने करोडों रुपए तो कमाये होंगे, लेकिन आपकी माँ वापस आगी क्या? आप पर कई लोगों की माये भरोसा रखती हैं, आपको पता है ना सर? तकलीफ ने सब कुछ सिखा दिया, ऐसा कहने वाले आप घटिया सामराज बनाने से अच्छा, बूढों के लिए कोई आश्रम शाला, या फिर कोई हॉस्पिटल क्यों नहीं बना देते हैं? सेंटिमेंटल कहान ने सुना कर गलत काम करने वाले तुम जैसे लोगों के लिए हैं, ना कोई बेल मिलेगी और ना ही माफी हैं अनकीता, तुमसे प्रॉमिस किया था ने मैंने, कि तुम्हारे माता पिता के खूनी को सजा बिल्दाँगा अंकल आपने इन लोगों से लड़कर मुझे तो छुड़ा लिया लेकिन आंटी आंटी सही टाइम पर नहीं पहुंचा इसलिए अंटी कोन लोगों ने मार दिया होगा अरे उधर तो देखो कोन आया है अंकिता अंटी तुम कुछ भी कहो लेकिन तुम बहुत ग्रेट अबाओ ना मरने के बाद भी तुम मुझसे मिलने के लिए यहां पर आई हो है तुम से शादी करके तुम्हारी गले में माला डालने के बरे में सूचा था अब तुम्हारे फोटो पर माला चड़ाने की नोबत आगी है रहें तो अब क्या कर सकते हैं मैं कोई अच्छी सी लड़की देखकर उसके सब शादी कर लूगा और मेरी होने वाली खुबसूर नहीं सुद्रोगे गर्फरेंड मुसीबत में हैं तो गारी से या घोरे से आना छोड़कर उसे मर जाने के लिए छोड़ दिया था कोई बात नहीं मुझे बचाने के लिए एक बहुत बड़ा स्टार आया है क्योंकि तुम्हें तो मेरी कोई परवाह नहीं होती तो मैं वहा सुद्प नहीं होता है सब को नमस्कार मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अर्मान आराद्देकेस सॉल्व हो गया है और मुझे बहुत फक्र है कि हमारे डिपार्टमेंट का दूसरा कोहिनूर हीरा विक्रम ने इस केस को सॉल्व किया है इस केस का प्राइम अक्यूजड है प्रताब मिश्रा हमारे डिपार्टमेंट में बहुत ही अच्छे पोस्ट पर थे ड्रग माफिया बहुत ही गलत काम होता है यह सच है कि इसे रोकना बहुत ही जरूरी है ऐसे हालत को सही वक्त पर सुल्जाने के लिए पबलिक का साथ होना बहुत ही जरूरी है मैं हमेशा कहता रहता हूँ आप और हम एक होने चाहिए हम सब मिलकर चलेंगे तो खूब जमेगा रंग मुझे डिरेक्टली सपोर्ट करने वाले और इंडिरेक्ट सपोर्ट करने वाले मीडिया वालों को और इस राज्य की जनता का शुक्रियादा करना चाहता हूँ तो नेक्स्टिप क्या है विक्रम देखते हैं तुम्हारे पापा इस बार कौन सा केस सुचेंगे इस बर मैं खतरनाख केस तूँगा अपनी बेटी को तुम्हें सौप रहा है क्या आंकल आप भी आप कोई टफ केस दिखेंगे ऐसा मैंने सूचा था लेकिन ये मेंटल केस म थेंक ये मेरे लिए भी थोड़ा बचाओ मैने मूँ लगा लिया कोई बात नहीं अब या क्या कर रही हो पती परमेश्वर होता है रही है शेक्तान हुँ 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 क्यों इतले डूगे हलो जब कोई हायर ऑफिसर आता है तो घरे उकर सल्यूट मारना चाहिए मारो सल्यूट कलपती परमेशोरे कहकर पैर चुआ था ना अब सब के सामने सेल्यूट कर वा रही हो तुने छोड़ोंगा नहीं दिवालिगा त्यहोर मनाऊंगा तुम्हारे साथ पठागा भी फोड़ना सर